लोग छत्तीसगढ़ के इतिहास में सरबपुरी वंश से संबंधित, सरबपुरी वंश से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को हम लोग डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने स्थानीय राजवंश के रूप में हमने राजर्षि तुल्य कुल वंश और नल वंश से संबंधित तथ्यों को विस्तृत रूप से हमने देखा था। आज सरबपुरी वंश से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को हम लोग डिस्कस करेंगे। संस्थापक के रूप में देखें, सरबपुरी वंश के संस्थापक के रूप में देखें तो सरबपुरी वंश के संस्थापक सरबराज को माना जाता है, सरबराज को माना जाता है। साथ ही साथ शासन, साथ ही साथ शासन काल की अगर बात करें तो सरबपुरी वंश का शासन काल पाँचवीं शताब् पाँचवीं शताब्दी से छठवीं शताब्दी के रूप में बीच में इनका शासन काल माना जाता है। साथ ही साथ शासन क्षेत्र की बात करें, शासन क्षेत्र की अगर बात करें तो सरबपुरी वंश का शासन सरबपुर में, सरबपुर, सरबपुर, संबलपुर, सरबपुर, संबलपुर और सारंगढ़ क्षेत्र में, सारंगढ़ क्षेत्र में था। इस तरह से संस्थापक सरबराज के नाम के अनुरूप सरबपुर में इनका शासन क्षेत्र, संबलपुर और सारंगढ़ क्षेत्रों में सरबपुरी वंशों का शासन क्षेत्र रहा। साथ ही साथ देखें तो राज चिन्ह के रूप में, राज चिन्ह के रूप में सरबपुरी वंश गज लक्ष्मी का प्रयोग करते थे। गज लक्ष्मी का प्रयोग राज चिन्ह के रूप में इस वंश के शासक करते थे। साथ ही साथ अन्य नामों की अगर बात करें, अन्य नाम की अगर बात करें तो सरबपुरी वंश को अन्य नामों से अमरार्य कुल, अमरार्य कुल, साथ ही साथ अमरज कुल, अमरार्य कुल, अमरज कुल के नाम से भी जानते हैं। ब्यागराज के ताम्रपत्र में ही इस कुल को अमरार्य कुल के नाम से भी उल्लेखित किया गया है। तो इस तरह से बेसिक तथ्यों की अगर बात करें तो सरबपुरी वंश के संस्थापक सरबराज, जो कि पाँचवीं छठवीं शताब्दी के बीच में सरबपुर, संबलपुर और सारंगढ़ क्षेत्रों में इन्होंने शासन किया। साथ ही साथ इनसे इनके क्रम में अन्य शासकों की भी बात करेंगे। तो इस तरह से इन तथ्यों को याद रखिएगा महत्वपूर्ण तथ्यों के रूप में कि इसे अन्य किन नामों से जाना जाता है, राज चिन्ह क्या थे और किस धर्म से संबंधित है, तो वैष्णव धर्म से इस संबंधित है। याद रखिएगा, वैष्णव धर्म को मानते थे सरबपुरी वंश से संबंधित राजाएं। इस तरह से हमने देखा महत्वपूर्ण तथ्यों को कि संस्थापक, शासनकाल, शासन क्षेत्र। इसी क्रम में आगे बढ़ें तो प्रमुख शासकों के रूप में देखें तो इसके संस्थापक सरबराज, सरबराज। इसी क्रम में आगे बढ़ें तो नरेंद्र राज, सरबराज, नरेंद्र राज, नरेंद्र, प्रसन्न मात्र, प्रसन्न प्रसन्न मात्र, प्रसन्न मात्र। इसी क्रम में अगर आगे बढ़ें तो जयराज, प्रसन्न मात्र जयराज। आगे देखें तो सुदेवराज, सुदेवराज, प्रवरराज, सुदेवराज, प्रवरराज प्रथम और साथ ही साथ अंतिम शासक के रूप में देखेंगे प्रवरराज द्वितीय, जो कि सरबपुरी वंश से संबंधित अंतिम शासक के रूप में इन्होंने इस क्षेत्र में शासन किया। तो इस तरह से नामों को याद रखें प्रमुख शासकों के रूप में सरबराज, नरेंद्र, प्रसन्न मात्र, जयराज, सुदेवराज, प्रवरराज प्रथम और प्रवरराज द्वितीय। इसी क्रम में अब आगे बढ़ें तो सबसे पहले डिस्कस करें सरबराज का। तो सरबराज सरबपुरी वंश के संस्थापक थे और इन्हीं के नाम के अनुरूप, सरबराज के नाम के अनुरूप ही इस वंश का नाम सरबपुर पड़ा, सरबपुरी वंश पड़ा। इसके नाम के अनुरूप ही सरबपुरी वंश इस वंश का नाम रखा गया। यह संस्थापक के रूप में माना जाता है, इनको सरबपुरी वंश के संस्थापक के रूप में यह जाना जाता है। साथ ही साथ सरबराज के नाम के अनुरूप इनकी राजधानी सरबपुर पड़ी, सरबपुर नाम पड़ा इनकी राजधानी सरबपुर। इसी तरह अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों की अगर बात करें तो सरबराज से संबंधित तथ्यों में देखें तो गुप्तवंशी शासक भानुगुप्त, गुप्तवंशी शासक भानुगुप्त के एरण अभिलेख में, भानुगुप्त के एरण अभिलेख में सरपुरी वंशी शासक सरबराज का वर्णन हमें मिलता है। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि गुप्तवंशी शासक भानुगुप्त के किस अभिलेख से हमें छत्तीसगढ़ के राजवंश का वर्णन मिलता है, तो सरबपुरी वंश का। अगर शासक पूछा गया तो सरबराज। इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इन महत्वपूर्ण तथ्यों को याद रखिएगा। साथ ही साथ सरबराज ने अपने सिक्कों में प्राकृतिक भाषा के विपरीत संस्कृत भाषा का प्रयोग किया था। याद रखिएगा, संस्कृत, संस्कृत भाषा का, संस्कृत भाषा का प्रयोग इनके द्वारा किया गया था। ये सारे फैक्ट हम संबंधित है सरबराज से। सरबराज सरबपुरी वंश के संस्थापक थे और इन्हीं के नाम के अनुरूप इस वंश का नाम सरबपुरी वंश और राजधानी सरबपुर पड़ा। आगे क्रम में देखें तो सरबराज के बाद, सरबराज के बाद इनके शासनकाल, इनके उत्तराधिकारी के रूप में नरेंद्र ने शासन किया, नरेंद्र ने शासन किया।
नरेंद्र ने इनके उत्तराधिकारी के रूप में शासन किया और नरेंद्र से संबंधित तीन ताम्रपत्र हमें प्राप्त होते हैं। तीन ताम्रपत्र प्राप्त होते हैं, जिसमें देखें तो पिपरदुला ताम्रपत्र, पिपरदुला ताम्रपत्र, कुरुद कुरुद ताम्रपत्र और साथ ही साथ रवा ताम्रपत्र। इसी पिपरदुला ताम्रपत्र में उल्लेखित है कि उल्लेखित है कि नरेंद्र सरभराज का ही पुत्र था। सरभराज का पुत्र नरेंद्र था। पिपरदुला ताम्रपत्र से हमें प्राप्त होता है। साथ ही साथ यहाँ पे इनके ज्येष्ठ भ्राता बड़े भाई के रूप में महेंद्र का भी वर्णन मिलता है। याद रखिएगा, हमने इससे पहले वाकटक वंश में भी देखा ही था और हमने यहाँ पे देखा ही था महेंद्र सेन के बारे में। कई इतिहासकार महेंद्र से संबंधित राजवंशों में इनका मतैक्य नहीं है। ये वही महेंद्र हैं जो कि समुद्रगुप्त ने अपने दक्षिण विजय अभियान के अंतर्गत पराजित किया था महेंद्र को, जिनका वर्णन हरिसेन कृत, हरिसेन द्वारा कृत प्रयाग प्रशस्ति में इनका उल्लेख मिलता है। चूँकि कई इतिहासकार इन्हें वाकटक वंश से, कई इन्हें सरभपुरी वंश से, इस तरह इनके राजवंशों के रूप में मतैक्य नहीं है। चूँकि इसको याद रखिएगा महत्वपूर्ण तथ्यों के रूप में कि सरब महेंद्र को समुद्रगुप्त ने अपने दक्षिण विजय अभियान के अंतर्गत पराजित किया था। तो इस तरह से इस क्रम में हमने देखा कि नरेंद्र ने सरभराज के उत्तराधिकारी के रूप में यहाँ पे शासन किया। इनसे संबंधित हमें तीन ताम्रपत्र प्राप्त होते हैं। आगे बढ़ें तो इसी क्रम में हम देखेंगे, आगे बढ़ें तो इसी क्रम में हम बात करेंगे प्रसन्न मात्र की। प्रसन्न मात्र ने अपने नाम के अनुरूप, अपने नाम के अनुरूप प्रसन्नपुर शहर की स्थापना की। प्रसन्नपुर प्रसन्नपुर शहर की स्थापना की, जो कि निडिला नदी के तट पर स्थित था, जो कि निडिला नदी के तट पर स्थित था। यही प्रसन्नपुर वर्तमान में मल्हार मल्हार के नाम से जाना जाता है। यही यही प्रसन्नपुर वर्तमान में मल्हार के नाम से जाना जाता है और यही मल्हार निडिला नदी अभी वर्तमान में लीलागर नदी के नाम से जाना जाता है। इसी तरह क्वेश्चन पूछा जाता है कि मल्हार शहर किस नदी के तट पे है, तो लीलागर नदी के तट पे। लीलागर का प्राचीन नाम कौन सा है, तो निडिला नदी है। मल्हार का प्राचीन नाम है प्रसन्नपुर। बसाने का काम किया था प्रसन्न मात्र ने। इसी तरह आगे क्रम में देखें तो प्रसन्न मात्र से संबंधित 116 सिक्के हमें प्राप्त होते हैं। कुल 116 सिक्के प्राप्त होते हैं। साथ ही साथ प्रसन्न मात्र ने रजत और स्वर्ण सिक्के भी जारी किए थे और प्रसन्न मात्र ने अपने स्वर्ण सिक्कों में गरुड़ गरुड़ शंख, गरुड़ शंख और चक्र चिन्ह का प्रयोग इन्होंने अपने सिक्कों में किया था। तो इसी तरह से याद रखेंगे, प्रसन्न मात्र एक प्रतापी शासक के रूप में सरभपुरी वंश में इन्होंने इस क्षेत्र में शासन किया।
प्रसन्न मात्र ने अपने नाम के अनुरूप प्रसन्नपुर शहर की स्थापना की, जो वर्तमान में मल्हार के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ यह प्रसन्नपुर निडीला नदी के तट पे था, जो कि वर्तमान में लीलागर नदी के नाम से जाना जाता है। यह मल्हार बिलासपुर जिले में स्थित है। याद रखिएगा, यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। इसी क्रम में अगर देखें तो प्रसन्न मात्र के उत्तराधिकारी के रूप में इतिहासकारों के बीच में मतभेद है। कईयों को मानना है कि इनके ज्येष्ठ पुत्र जयराज यहाँ पे शासन उत्तराधिकारी के रूप में शासन किए। जयराज ने दुर्ग शहर की स्थापना की, दुर्ग शहर की स्थापना जयराज ने की और दुर्ग शहर की स्थापना करने के कारण ही इनका नाम दुर्गराज पड़ा, दुर्गराज पड़ा और इन्हीं को मन मात्र दुर्गराज के नाम से भी जाना जाता था। कई इतिहासकारों का यह मानना है कि यह दुर्गराज और प्रवर, दुर्गराज और मन मात्र दो अलग-अलग व्यक्ति हैं। साथ ही कई इतिहासकारों का मानना है कि यह मन मात्र दुर्गराज जयराज के ही अन्य नाम थे। तो इस तरह से याद रखिएगा कि जयराज दुर्ग शहर, दुर्गराज मन मात्र के रूप में, साथ ही साथ जयराज ने अपने सिक्कों में गजलक्ष्मी चिन्ह का प्रयोग किया, गजलक्ष्मी, गजलक्ष्मी चिन्ह का प्रयोग किया, गजलक्ष्मी चिन्ह का प्रयोग इन्होंने अपने सिक्कों में किया। इस तरह से महत्वपूर्ण तथ्यों के रूप में हमने देखा। आगे इसी क्रम में बढ़ें तो इतिहासकारों का मानना है कि जय इन जयराज के बाद इनके पुत्र ज्येष्ठ पुत्र सुदेवराज ने यहाँ पे इस क्षेत्र में शासन किया। इनके तीन पुत्रों के रूप में देखें तो जयराज के पुत्रों में सुदेवराज, प्रवरराज प्रथम और ब्यागराज का उल्लेख मिलता है। सुदेवराज, प्रवरराज प्रथम और ब्यागराज का हमें उल्लेख मिलता है। इसी तरह देखें तो जयराज के बाद उनके ज्येष्ठ पुत्र के रूप में जयराज के बाद उनके ज्येष्ठ पुत्र के रूप में सुदेवराज ने शासन किया और सुदेवराज अजय मिश्र शास्त्री के अनुसार सुदेवराज ने ही सिरपुर, सिरपुर शहर की स्थापना की। सिरपुर शहर की स्थापना सुदेवराज के द्वारा किया गया। हम जानते हैं कि सरबपुरी वंश का शासनकाल पाँचवीं से छठवीं शताब्दी रहा और इसी पाँचवीं से छठवीं शताब्दी के बीच में सरबपुरी वंशी का भी शासनकाल रहा और इन्हीं वंश के कारण राजर्षि तुल्य कुल वंश में हमने देखा था कि भानु भीमसेन द्वितीय का संघर्ष इनसे चला और सुरक्षा की दृष्टि से इन्होंने अपनी नई राजधानी के रूप में और सिरपुर शहर की स्थापना सुदेवराज के द्वारा किया गया था। इस तरह से सरबपुरी राजश्री कुल्य वंश के साथ इनका संघर्ष चला। सुदेवराज ने सिरपुर शहर की स्थापना की। अजय मिश्र शास्त्री के अनुसार, याद रखिएगा, अजय मिश्र, अजय मिश्र शास्त्री के अनुसार सिरपुर शहर की स्थापना सुदेवराज ने किया। साथ ही साथ इनसे संबंधित हमें आठ ताम्रपत्र प्राप्त होते हैं, छह सरबपुर से, छह सरबपुर से और दो सिरपुर से हमें प्राप्त होते हैं, सिरपुर से हमें प्राप्त होते हैं। सुदेवराज के बाद, सुदेवराज के बाद देखें तो इनके उत्तराधिकारी के रूप में प्रवरराज, जो कि प्रवरराज सुदेवराज का भाई था। सुदेवराज, सुदेवराज का, सुदेवराज का, सुदेवराज का क्या था? भाई था। इसी क्रम में देखें आगे, अगर सुदेवराज में एक और महत्वपूर्ण तत्व को ऐड करना चाहूँ तो सुदेवराज के सामंत इंद्रबल थे। इंद्रबल इनके सामंत थे, याद रखिएगा, इंद्रबल सामंत थे। आगे देखें तो सुदेवराज का भाई प्रवरराज, सुदेवराज के बाद यहाँ पे सरबपुरी वंशी के रूप में यहाँ पे इन्होंने शासन किया, सुदेवराज का भाई। और सुदेवराज के मृत्यु के बाद प्रवरराज प्रथम ने सरबपुर के स्थान पर सिरपुर को, सरबपुर के स्थान पर सिरपुर को अपने राजधानी के रूप में स्थापित करते हैं। साथ ही साथ अपने भाई व्याघराज को इन्होंने प्रसन्नपुर की, प्रसन्नपुर का जिम्मेदारी यहाँ पे सौंपा। इस तरह हम कह सकते हैं कि प्रवरराज प्रथम के सामंत के रूप में व्याघराज वहाँ पे शासन करते हैं और व्याघराज से ही संबंधित उन्होंने स्कूल को अमरार्य कुल भी कहा था। इसी क्रम में हम देखें कि प्रवरराज प्रथम सुदेवराज का भाई था, जिन्होंने सुदेवराज के मृत्यु के बाद सरबपुर के स्थान पर सिरपुर पर अपनी राजधानी स्थापित की और यहाँ पे इन्होंने शासन किया। अंतिम शासक के रूप में देखें, शासक के रूप में देखें तो प्रवरराज द्वितीय इस वंश से संबंधित अंतिम शासक हुए, अंतिम शासक हुए। सुदेवराज के सामंत इंद्रबल ने प्रवरराज द्वितीय को पराजित कर, प्रवरराज द्वितीय को पराजित कर इस क्षेत्र में पांडुवंश की स्थापना इंद्रबल के द्वारा किया गया। इसी तरह से हमने वन बाय वन महत्वपूर्ण तथ्यों को सरबपुरी वंश से संबंधित हमने देखा। अगर आप मेरे शुरू से लेकर वीडियो देख रहे होंगे तो हमने महत्वपूर्ण तथ्यों को यहाँ पे डिस्कस किया। अगर ये आपको।